यूपी में बोर्ड परीक्षा चल रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने परीक्षा को लेकर सख्त संदेश भी दिया है, लेकिन परीक्षा के रिजल्ट की जब भी चर्चा होती है तो साल उन्नीस सौ बानवे का जिक्र जरूर होता है। उन्नीस सौ बानवे में हाई स्कूल में अगर कोई छात्र किसी सब्जेक्ट में फेल होता था तो उसे ओवरऑल फेल माना जाता था। क्या था वो मामला, आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। इस पूरी कहानी को बताने के लिए हम आपको फ्लैशबैक में ले चलते हैं। जी हाँ, ये बात तब की है जब उत्तर प्रदेश में kalyan singh की सरकार थी। मुख्यमंत्री kalyan singh ने बोर्ड को नकल विहीन परीक्षा सख्ती से कराने के आदेश दिए थे और इस दौरान इस साल के रिजल्ट ने पूरे शिक्षा व्यवस्था को हिला के रख दिया था। साल उन्नीस सौ बानवे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री kalyan singh ने नकल पर नकेल कसने की मुहिम प्रदेश भर में शुरू कर दी और इसका जो नतीजा हुआ उसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। उस साल हाई स्कूल में सिर्फ चौदह दशमलव सात जीरो फीसदी और इंटरमीडिएट में कुल तीस दशमलव तीन जीरो फीसदी छात्र ही पास कर सके। उसमें भी फर्स्ट डिवीजन पास होने वाले छात्र लगभग नदारत ही रहे। पूरे राज्य में ऐसे स्कूलों की संख्या भी काफी ज्यादा थी जिनमें एक भी स्टूडेंट पास नहीं हो पाया हो और कई स्कूलों में तो सिर्फ कुछ गिने चुने छात्र ही पास हुए थे। यूपी बोर्ड परीक्षा में सख्ती के कारण ही इस साल करीब ग्यारह लाख से अधिक छात्र छात्राओं ने परीक्षा बीच में ही छोड़ दी थी। हालांकि दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में छाछठ दशमलव तीन सात लाख परीक्षार्थी पंजीकृत हुए थे। हालांकि तब और अब के नियमों में काफी फर्क है। पहले हाई स्कूल में छह विषयों में से किसी एक में फेल होने पर परीक्षार्थियों को फेल घोषित कर दिया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। नकल अध्यादेश लाने के फैसले पर तत्कालीन सीएम kalyan singh और उस समय के गृह मंत्री रहे राजनाथ सिंह की शिक्षा जगत में काफी तारीफ हुई थी। हालांकि इससे सरकार को नुकसान पहुंचा था। उन्नीस सौ तिरानवे में विधानसभा चुनाव में सपा मुखिया मुलायम सिंह यादव ने जनता से वादा किया था कि उनकी सरकार आई तो इस अध्यादेश को खत्म कर देंगे। उन्नीस सौ तिरानवे में मुलायम सिंह यादव के फिर से शासन में आने के बाद रिजल्ट का ग्राफ भी ऊंचा होता चला गया। उन्नीस सौ चौरासी में हाई स्कूल का प्रतिशत अड़तीस दशमलव एक दो और इंटर का चौरानवे दशमलव जीरो दो हो गया। उन्नीस सौ पचानवे में ये गति और तेज हुई और हाई स्कूल में चौरानवे दशमलव पाँच जीरो और इंटर में बहत्तर दशमलव सात सात प्रतिशत से सफलता हासिल कर ली। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहते हुए kalyan singh ने शिक्षा के क्षेत्र में काफी अहम काम किया था। ये उन्नीस सौ बानवे का दौर था जब राज्य की बागडोर मुख्यमंत्री kalyan singh के हाथों में थी और प्रदेश के शिक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हुआ करते थे।
मुख्यमंत्री kalyan singh शिक्षा व्यवस्था को सुधारना चाहते थे, लेकिन राज्य में नकल गिरोह का बोलबाला था। ऐसे में उन्होंने ये जिम्मेदारी तत्काल शिक्षा मंत्री और फिजिक्स के लेक्चरार रहे राजनाथ सिंह को सौंपी, जिसके बाद राज्य में नकल अध्यादेश लागू हुआ। उन्नीस सौ बानवे में kalyan singh के नेतृत्व की सरकार के दौर में बोर्ड परीक्षा में सर्वाधिक कड़ाई की गई। तब नकल करना और कराना दोनों अपराध घोषित किया गया था और ये बात परीक्षा के कमरे में बोर्ड पर अनिवार्य रूप से लिखी रहती थी, जिससे परीक्षा के दरमियान नकल करने और कराने वाला इसका अर्थ समझ सके और नकल ना करे। बता दें कि kalyan singh की सरकार ने उत्तर प्रदेश में बोर्ड परीक्षा में नकल करते हुए पकड़े जाने वालों को जेल भेजने का कानून बनाया था, जिसके बाद किताब रख के चीटिंग करने वालों के लिए ये काल बन गया था और नकल के भरोसे बैठे बहुत से स्टूडेंट्स फेल हुए थे। इसी कानून ने यूपी के तत्कालीन मुख्यमंत्री kalyan singh को बोल्ड एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया था। Bureau report, Bharat Express, U P.